नमस्कार आप देख रहें न्यूज वर्ल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो उल नरायन शुरुआत करेंगे खबरों की चुनावी हार के बाद कॉंग्रिस में बवाल शुरू हो गया है पार्टी के नाराज नेताओं के गुट G23 ने एक बार फिर सीधे नत्रित पर सवाल उठाए है इस बार निशाना प्रियंका गांधी पर भी साधा गया है सूत्रों के मताबिक G23 नेताओं के बैठक के दौरान ये सवाल खड़ा हुआ है कि चनाबों में हार के बाद राज्जों के इंचाआज और महा सचीवों से स्तिफाह क्यों नहीं मांगे गए क्योंकि उपी पे प्रियंका गांधी इंचाज थी और सब कुछ तेक रही थी इसलिए नेताओं से सीधे प्रियंका पर निशाना साधा है इतना ही नहीं पार्टे के नराज नेताओं के इस गुट ने बैटक में ये भी कहा कि कॉंगरिस को कुछ सनकी लोगों का गुरूप चला रहा है इस बैटक में तैह हुआ है कि नेता कॉंगरिस आलकामान से इस सवाल करेंगे कि राज्यों के इंचार्ज और महासचीवों से इस तीफा क्यों नहीं लिया गया साथे G23 नेताओं के इस बैटक में ये भी चर्चा हुई है कि हार की समिक्षा के लिए सोनिया गांधी ने जो कमीटी बनाई है उसमें वही लोग श्वामिल है जो हार के असली जिम्मेदार है